Hello everybody, my name is ashwanisharma and this is your daily guidance program for SSC JE 2023। आज की इस वीडियो में सबसे पहले नंबर पे आपका टास्क होगा, दूसरे नंबर पे मैं कोई एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पिक करके आपको उसके कॉन्सेप्ट समझना, समझाने की कोशिश करूँगा। क्वेश्चन एक होगा लेकिन उससे कई सारे कॉन्सेप्ट्स मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा। और तीसरे नंबर पे आपने जो पिछली वीडियो के ऊपर कमेंट करके क्वेरी पूछी थी तो उन सबको एड्रेस करने की कोशिश करूँगा। तो ये तीन पार्ट्स में होगी वीडियो। स्टार्ट करते हैं अपना पहला पार्ट। तो आपका जो आज का लाइफ पर्पज़ है DAY 55 का, वो कुछ इस तरह से है। पॉलिटी में आपको कमेटी रिपोर्ट्स पढ़नी है, जो ज्योग्राफी में आपको सोलर सिस्टम एंड प्लैनेट्स ये पढ़ना है, स्टैटिक GK में आपको आर्ट्स अवार्ड्स पढ़ने हैं, बायोलॉजी में आपको न्यूट्रिशन इन प्लांट्स पढ़ना है। ये सभी आपको पिनेकल की बुक में मिल जाएगा, जो कि ऑलरेडी मैंने डिस्क्रिप्शन सेक्शन में प्रोवाइड कर दी है, या फिर आप इस चैनल पे THE CIVIL BANDA Telegram channel से भी इन बुक्स को ले सकते हो, इनकी पीडीएफ फ्री में। Reasoning में आपको क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ओ सॉरी, चैप्टर नंबर ट्वेल्व से ट्वेंटी टू, अ, के चैप्टर के हर चैप्टर के क्वेश्चन फाइव क्वेश्चंस करने हैं, और ये भी आप पिनेकल की बुक से कर सकते हो, आपके पास कोई और किताब है उससे भी कर सकते हो। टेक्निकल में आपको स्टील के अंदर कनेक्शन ये पढ़ना है। अब इसमें पढ़ना कुछ नहीं है इसके अंदर, क्योंकि नोट्स में आप जाओगे तो बहुत डेप्थ है नोट्स में, तो आप समझ नहीं पाओगे आपको क्या करना है क्या नहीं। इसलिए आप सीधा SSC JE के PYQ करना है, इसके डायरेक्टली SSC JE के PYQ कर रखे हो तो YCT AE से इसके क्वेश्चंस कर लेना। ट्रांसपोर्ट में सीधा आपको प्रैक्टिस करनी है ज्योमेट्रिक डिज़ाइन के क्वेश्चंस की, और एस्टिमेशन कॉस्टिंग में आपको क्वेश्चन नंबर 250 से 300 ये क्वेश्चन करने हैं SSC JE के PYQ के। और साथ में आपको टेक्निकल बूस्टर करना है। टेक्निकल बूस्टर आपको करना है स्ट्रक्चर एनालिसिस का, क्योंकि इसके अंदर चैप्टर कम है तो आपको हर चैप्टर के 20 क्वेश्चन करने हैं। अब मैं रोज़ टेक्निकल बूस्टर आपको समझाता हूँ, फिर भी सेम डाउट आ जाता है। टेक्निकल बूस्टर क्या है? YCT AE की किताब मैंने प्रोवाइड करा दी है। आप YCT AE किताब की जगह कोई और किताब भी ले सकते हो जो आप करना चाहो, जैसे गुप्ता एंड गुप्ता ले लिया कोई भी, लेकिन मैं रिफर करता हूँ YCT AE। सबसे पहले SSC JE की PYQ, सेकंड नंबर पे YCT AE। आप स्ट्रक्चर एनालिसिस के पहले चैप्टर पे गए, जैसे डिटर्मिनेसी वाला चैप्टर है, उसके पहले चैप्टर के पहले 20 क्वेश्चन आपने कंप्लीट कर लिए, उसके सेकंड चैप्टर के 20 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए, थर्ड चैप्टर के 20 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए। इस तरह से हर चैप्टर की आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा। अब ऐसा भी हो सकता है कि आपने ये चैप्टर्स पढ़े ही ना हो, जैसे इनडिटर्मिनेसी वाला चैप्टर आपका आएगा, उसके अंदर शुरू के 20 क्वेश्चन है। अब उसके अंदर स्टैटिक इनडिटर्मिनेसी, तो एक बार नोट्स में जाके एक बार देख लेना कि स्टैटिक इनडिटर्मिनेसी कैसे निकालते हो, फ्रेम की, ट्रस की, बीम की कैसे निकालते हो, उसके क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेना। जो जो क्वेश्चन आपके सामने आएंगे उनके पहले कॉन्सेप्ट सीख लेना और उसके बाद फिर क्वेश्चन प्रैक्टिस करना। ऐसा नहीं करना है कि सीधा रटने बैठ गए कि इसका आंसर ये होता है, इसका आंसर ऐसे, इससे काम नहीं बनेगा, क्योंकि क्वेश्चन तो कितने भी बन सकते हैं, कितने तरह के बन सकते हैं, कॉन्सेप्ट आना जरूरी है। तो टेक्निकल का ये काम और नॉन टेक का आपका ये काम, ये आज के टास्क में होगा, ये कंप्लीट करते रहोगे, 100% सिलेक्शन हो जाएगा। और क्वेश्चन एकदम से जो आपके मार्क्स हैं वो एकदम से नहीं बढ़ते हैं। मैं फिर से आपको रिपीट कर देता हूँ कि पेपर जैसे ये आपका पूरा सिलेबस है, ये पूरा आपका सिलेबस है, कहाँ पे बताऊँ, यहाँ पे ये आपका पूरा सिलेबस है। अब इसके अंदर आपने ये वाली चीज़ें पढ़ ली और आ गई एग्ज़ाम में ये वाली चीज़ें, तो आपके मार्क्स कैसे आ जाएंगे? आपने मेहनत की लेकिन मार्क्स नहीं आए। तो मार्क्स कब आने स्टार्ट होंगे? जब आप एवरेज हर एक चीज़ को ऊपर ऊपर से एटलीस्ट पढ़ लोगे। आप सभी चीज़ों को पढ़ने लग पढ़ जाओ पढ़ने लगोगे और सारी चीज़ें आप पढ़ लोगे तो आपके एक एवरेज मार्क्स आने स्टार्ट हो जाएंगे। तो ऐसा नहीं है कि एक हफ्ते एक दस दिन आपने पढ़ाई करके आप अपने आप को कोसने लग गए कि मैंने तो बहुत मेहनत करी और फिर भी मार्क्स नहीं आ रहे। ऐसा नहीं होता। आपको हर दिन पढ़ाई करनी पड़ती है, महीनों पढ़ाई करनी पड़ती है, सालों भी पढ़ाई करनी पड़ती है आपको, ठीक है। तो मेहनत करने से घबराओगे, सोचोगे मैं बस एक हफ्ते की मेहनत से ही मेरे मार्क्स बढ़ जाएं, तो ऐसा नहीं होता है। आपको हर दिन मेहनत करनी पड़ेगी। और एक दिन जब आपका Aptitude इतना हो जाएगा कि आपने हर एक चीज़ का एटलीस्ट ऊपर ऊपर से देख लिया, तब आपके एवरेज मार्क्स आने लगेंगे। और एवरेज मार्क्स को मेंटेन करते करते फिर आप धीरे धीरे जब और ज़्यादा डेप्थ में नॉलेज लेने लगोगे तो फिर आपके और भी उससे ज़्यादा मार्क्स आने लगेंगे। लेकिन अगर जो आप स्टार्टिंग में ही सोचोगे एक हफ्ता पढ़ के, दस महीने दस दिन पढ़ के कि मैंने तो सब कुछ पढ़ लिया, मैंने बहुत मेहनत करी, फिर भी मेरे मार्क्स नहीं बढ़ रहे, तो सेल्फ ब्लेम करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है आपको। बस मेहनत करते रहो, हो जाएगा सिलेक्शन। तो ये है आपका क्वेश्चन ऑफ द डे। आपके पास सिंपली सपोर्टेड बीम है और यहाँ पर आपके पास बेंडिंग मोमेंट लगा दिया एम। तो आपको बताना है इस बीम के अंदर कितनी स्ट्रेन एनर्जी होगी। तो तरीके क्या होते हैं करने के? सबसे पहले तो स्ट्रेन एनर्जी आपसे पूछी गई है, तो स्ट्रेन एनर्जी का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। U is equal to integration M square D X upon two E I. मतलब एम क्या है कि इस बीम में बेंडिंग मोमेंट आपको पता होना चाहिए, यहाँ से लेके यहाँ तक कितना बेंडिंग मोमेंट है। वेरिएबल होगा, अलग अलग जगह पे अलग अलग होगा। मान लो यहाँ से ज़ीरो है और यहाँ पे एल है, तो ज़ीरो से एल पे बेंडिंग मोमेंट कितना है उसका स्क्वायर किया, उसको इंटीग्रेट किया डी एक्स के साथ, और इस बीम का कितना ई आई है, फ्लेक्सुरल रिजिडिटी है, उससे डिवाइड करना है। तो ये आपका फॉर्मूला है। अब इस फॉर्मूले में क्या निकालना है आपको, एम आपको पता होना चाहिए। अब एम क्या है, यहाँ पे देखा आपने कि इस जगह पे तो एम है, ठीक है। आप कैसे पता लगाओगे इसके अंदर बेंडिंग मोमेंट का जो डायग्राम होगा कैसे होगा? अब इसके लिए सीखने के लिए आपको ये पता होना चाहिए कि D M by D X is equal to V, और एक और चीज़ D V by D X is equal to W. D V by D X is equal to W मतलब अगर आपके पास लोड नहीं है, अगर आप, आपके पास लोड नहीं है तो जो वी होगा वो कांस्टेंट होगा, मतलब डब्ल्यू जीरो है तो we constant है, मतलब इस बीम में जो शेयर फोर्स है वो ज़ीरो होगी, सॉरी कांस्टेंट होगी। और अगर आपके पास यहाँ पर शेयर फोर्स कांस्टेंट है, मतलब ये के, ये कांस्टेंट है, तो यहाँ पे अगर ये कांस्टेंट है, मतलब किसी को डिफ्रेंशिएट करने के बाद कांस्टेंट आ रहा है, तो एम जो होगा वो वन डिग्री का होगा। वन डिग्री मतलब एक लाइन की इक्वेशन बनेगी, लाइन की इक्वेशन मतलब के एक्स प्लस सी टाइप की चीज़।
इसका मतलब ये है कि जो बेंडिंग मोमेंट होगा इस बीम पे वो एक लीनियरली वेरी करेगा। तो अब यहाँ पे देखेंगे तो बेंडिंग मोमेंट यहाँ पे ये है और ये सेगिंग दे रहा है, यहाँ पे इसको इस तरह सेग करा रहा है, तो मतलब पॉजिटिव बेंडिंग मोमेंट यहाँ पे एम आएगा। अच्छा, ये जो है हिंज है, हिंज पे बेंडिंग मोमेंट क्या होगा, जीरो, तो यहाँ पे जीरो है और आपको एक लीनियर ग्राफ बनाना है तो लीनियर ग्राफ आप ये बना सकते हो। तो आपको ये पता चल गया कि यहाँ पे बेंडिंग मोमेंट का जो डायग्राम होगा कुछ इस तरह से होगा। तो यहाँ पे एम होगा और यहाँ पे जीरो होगा और यहाँ पे लीनियरली वेरी करेगा। अच्छा, तो अब ये समझो आप कि किसी पर्टिकुलर एक्स डिस्टेंस पे, एक्स डिस्टेंस पे आप देखोगे तो यहाँ पे बेंडिंग मोमेंट कितना होगा। मान लो यहाँ पे एम एक्स होगा। इसको निकालने का तरीका आप सिमिलर ट्रायंगल लगा लो इसके अंदर। जब एल डिस्टेंस था तो एम था, या फिर ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल मान लो, तो एम अपॉन एल बराबर M X upon X, similar triangle लगा लिया, दिस अपॉन दिस बराबर दिस अपॉन दिस, ये सिमिलर ट्रायंगल आपका लग गया। तो यहाँ पे एम एक्स, इस जगह पे जो एम एक्स की वैल्यू हुई वो M X is equal to M upon L into X, ये आपके पास आ गया एम एक्स। तो आपने आपको आपकी इसकी स्ट्रेन एनर्जी निकालनी थी तो आपको एम एक्स की ज़रूरत पड़ थी, तो एम एक्स आपके पास आ गया M upon L into X. अब स्ट्रेन एनर्जी निकालने के लिए U is equal to integration M X का स्क्वायर मतलब एम अपॉन एल का whole square X square D X upon two E I, और ये कहाँ से कहाँ तक वेरी करी है, जीरो से लेके एल तक वेरी कर रही है, जीरो से लेके एल। तो आपके पास फॉर्मूला हो गया M square L square two E I integration X square D X. ये बात समझ में आई। आगे चलते हैं, इसको इंटीग्रेट करेंगे जीरो से एल, तो एक्स क्यूब बाई थ्री हो जाएगा ये M square upon two L square E I X का होल क्यूब अपॉन थ्री, और इसकी जो इसकी लिमिट्स होगी जीरो से एल तक होगी, तो ये हो जाएगा M square upon six L square E I. L जब डालेंगे तो एल क्यूब हो जाएगा और जीरो डालेंगे तो जीरो, तो इसका आंसर आ जाएगा एल स्क्वायर से ई कटेगा तो M square L upon six E I. तो आपके पास जो स्ट्रेन एनर्जी होगी, अगर यहाँ पे बेंडिंग यहाँ पे एम लगाया तो उसकी स्ट्रेन एनर्जी ये होगी। तो ये था आपका क्वेश्चन आज का। चलो अगर आप ये सीख गए हो तो चलो एक ईजी केस देखते हैं। आपके पास ये बीम है, यहाँ पे बेंडिंग मोमेंट एम लगा रखा है ऐसे, यहाँ पे बेंडिंग मोमेंट लगा रखा है एम ऐसे। तो इसका पहले तो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनाना है। अब जैसे ही हमने देखा यहाँ पे लोड कुछ नहीं है तो आपको पता चल गया लीनियर आएगा। तो देखते हैं, देखो यहाँ पे जब ये करेंगे तो ये इस तरह से बनेगा। तो ये क्या हो रहा है, सेगिंग, ये होती है सेगिंग, ये होती है हुकिंग। सेगिंग को हम पॉजिटिव मानते हैं, तो यहाँ पे सेगिंग मतलब पॉजिटिव बेंडिंग मोमेंट आ रहा है, एम आएगा ऊपर। आगे चलते हैं, यहाँ पे भी ये ऐसे आएगा, यहाँ पे भी सेगिंग है ये, तो यहाँ पे भी बेंडिंग मोमेंट एम आएगा, एम। तो हमें पता चल गया कि बेंडिंग मोमेंट क्या है, बेंडिंग मोमेंट का डायग्राम ये है, और यहाँ पे हमें ये पता चल गया यहाँ पे भी एम है, M M M M M, सब जगह पे एम है। तो वैसे खुद सोल्व करना है आपको, मैंने चलो आपको बता दिया। U is equal to integration M X square D X upon two E I, हमें ये करना था। अच्छा, किसी जगह पे एक्स डिस्टेंस पे कितना बेंडिंग मोमेंट है, एम, आगे भी एम, सब जगह पे एम है, तो एम कॉन्स्टेंट है। तो यहाँ पे इंटीग्रेशन करके अगर जो हम निकालेंगे तो एम कितना है, कॉन्स्टेंट है, M square upon two E I.
ज़ीरो से लेके एल डी एक्स। तो यहाँ पे इसे इंटीग्रेट करेंगे तो ज़ीरो से एल करेंगे तो M square upon two E I L, तो इसका आंसर होएगा M square L upon two E I. अगर दोनों साइड एम है तो ये आ जाएगा। अच्छा, अगर जो इसको चेंज कर दिया जाए, इसको चेंज कर दिया जाए तो क्या होगा, इसको चेंज कर दिया जाएगा तो ये ऐसे होगा, यहाँ पे एम होगा, यहाँ पे हुकिंग होगी तो ऐसे आ जाएगा ये। तो इस केस में निकालने की कोशिश करोगे तो यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे एम है, तो यहाँ पे क्या करेंगे हम आधे से यहाँ तक का करेंगे, उसको ट्वाइस कर देंगे। ऐसा नहीं होगा कि ये नेगेटिव ये पॉजिटिव, ये स्ट्रेन एनर्जी है, दोनों में एड ऑन ही होगी ये। तो क्या करेंगे हम, यहाँ पे हमारे पास एम है, यहाँ पे ज़ीरो है, तो किसी एक्स डिस्टेंस पे मान लो इधर से हम चले, एक्स डिस्टेंस पे हम चले, यहाँ पे पहुँचे और यहाँ पे क्या होगा एल बाई टू होगा। तो यहाँ पे जो एम की वैल्यू होगी वो कितनी होगी, M upon L by two into X. तो यहाँ पे एम एक्स जो होगा वो होगा इतना, तो integration M X two square M square L square X square D X upon two E I zero से एल बाई टू इंटू ये आधा ये हो गया इंटू टू इंटू टू। आप इसको सोल्व करोगे तो आपके पास इसका आंसर आएगा। ये कभी क्वेश्चन पूछा नहीं गया है, थोड़ा टफ पड़ जाता है, लेकिन ये इस तरह सोल्व होगा। तो तीनों केस बता दिए, इससे आपने और भी बहुत सारी चीज़ें सीख ली होंगी। अब चलते हैं आ-, अपने नेक्स्ट सेक्शन पे, जिसमें अब मैं आपकी क्वेरीज जो भी आपने पूछी है उनको आंसर करने की कोशिश करता हूँ। तो अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सर जीएस पिनेकल की बुक हिंदी में प्रोवाइड करा दो, वो मैंने प्रोवाइड करा रखी है, आप डिस्क्रिप्शन सेक्शन में देखोगे तो मिल जाएगी, कमेंट सेक्शन में भी डाल दूंगा। बाकी THE CIVIL BANDA टेलीग्राम चैनल आप सर्च करोगे, THE CIVIL BANDA से सर्च कर लोगे तो लगभग, अ, दस हज़ार के आसपास जो मेंबर्स वाला ग्रुप है उसको ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर आपको सभी पीडीएफ्स मिल जाएंगी। अ, कुछ कमेंट्स में देख रहा हूँ, काफ़ी काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स में देख रहा हूँ कि जो मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ कल वाली वीडियो में और नॉर्मली मैं जो बताता रहता हूँ सेम वही कमेंट्स आ रहे हैं। आप इस चीज़ को समझो कि अगर किसी चीज़ को मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मुझे तो कमेंट्स के रिप्लाई करने हैं, मैं एक कमेंट का रिप्लाई सौ बार भी कर सकता हूँ सेम कमेंट का। लेकिन इस चीज़ को समझो कि अगर आपकी जो क्वेरी है उसके आसपास के क्वेश्चंस मैं क्वेरीज में रिप्लाई कर चुका हूँ तो आप सेम क्वेश्चन ना पूछें। दूसरा, ये ज़रूरी नहीं है कि बिल्कुल आपके नाम से ही कोई क्वेरी सॉल्व की जाए, अगर उसके आसपास है तो मतलब आपको उसी से ही चीज़ें समझ लेनी है और अपनी पढ़ाई स्टार्ट करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि D triple S B J E tier, tier two के लिए I S master J E और वाई सी टी ए दोनों बुक लेनी पड़ेगी क्या? टीयर टू का सिलेबस मुझे अभी भी क्लियर नहीं हुआ है, जैसे ही कुछ इसके ऊपर अपडेट मिलेगी तो मैं क्लियर कर दूंगा उसके बारे में। अभी मुझे भी टाइम नहीं मिल पा रहा है कि मैं इसके ऊपर रिसर्च करूं। बाकी किताबें आपके पास क्वेश्चंस की जितनी ज़्यादा हों उतना अच्छा है। सभी पीडीएफ मैंने अवेलेबल करा ही रखी है आपको। आप कभी भी इसको ऐसे मत सोचो कि SSC JE PYQ कर ली, वाई सी टी ए करूँ कि नहीं करूँ। ये सब आपको जैसे मान लो एक, एक क्वेश्चन आया था, अ, UPPSC AE में कि जो डीप बीम है वो किस चीज़ के लिए डिज़ाइन होता है, बेंडिंग के लिए, शेयर के लिए, दोनों के लिए, मतलब ये चीज़ हमें पता है कि शेयर के लिए वो डिज़ाइन होता है, बेंडिंग के लिए चेक होता है, लेकिन इसका एग्जैक्ट आंसर क्या है, इसका एग्जैक्ट पेपर में क्या माना जाता है, वाई सी टी ए ई में क्या है, इन सब चीज़ों के एग्जैक्ट आंसर हैं। वहाँ पे आपको कॉन्सेप्ट में जूझना नहीं पड़ेगा, कॉन्सेप्ट तो आपको पता है क्या है, लेकिन वहाँ पर आपको जूझना नहीं पड़ेगा, आपको पता होगा कि इसका आंसर ये है। तो इसीलिए Y C T A E type की किताबें बहुत ज़रूरी हैं, क्योंकि आप वहाँ पर फंस जाओगे कि इन चारों में से मैं क्या आंसर लगाऊं, चारों ही सही लग रहे हैं, कॉन्सेप्ट के हिसाब से तो चारों सही लग रहे हैं। तो उस केस में सीधा आपके सामने क्वेश्चन आया, आपने अगर जो वो देखा हुआ क्वेश्चन है, अच्छा ठीक है, आप इस चीज़ को चैलेंज कर सकते हो कि वाई सी टी ए में सही है कि गलत है। आप एक बार सर्च करोगे इसको गूगल पे तो आपको तुरंत पता चल जाएगा कि इसका आंसर क्या दे रखा है, फिर अपनी समझ के हिसाब से आप वही आंसर मान के आगे बढ़ोगे। ठीक है, तो किताबें जितनी अच्छी जितनी हो आपके पास उतना अच्छा है। अगर आपके पास रिसोर्सेज हैं तो इन सब चीज़ों में लगा सकते हो। आप पता नहीं क्या क्या चीज़ें खरीदते रहते हो, किताब खरीदने से पहले बिल्कुल भी मत सोचा करो कि ये काम आएगी नहीं। बाकी मैं आपको फ़िल्टर करके ही बताता हूँ कि ये वाली किताब खरीदो। आप, आ, आप ये सोचो कि आपके कितने पैसे बच गए अगर जो आप अपने हिसाब से किताबें खरीद खरीद के उसके अंदर इन्वेस्ट करते तो शायद नुकसान हो जाता। मैं अपने हिसाब से बताता हूँ कि यही बिल्कुल इसी पब्लिकेशन की यही किताब खरीदनी है, तो उससे आपके पैसे बच रहे हैं और वो बचे हुए पैसे को आप और किताब खरीदने में लगा सकते हो। अगर आप ये सौ दो सौ हज़ार रुपये किताबों में लगा दोगे तो कई हज़ार लाखों रुपये आप कमाओगे भी बाद में। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है कि मेरा डेली टारगेट सिर्फ सत्तर परसेंट ही कंप्लीट हो पा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, आप मेरे फेवरेट स्टूडेंट्स में से हो सकते हो या फिर आप मेरे चहेते हो सकते हो इस चीज़ में, क्योंकि अगर आप अपनी पूरी मेहनत कर रहे हो और तब सत्तर परसेंट भी कवर कर रहे हो, इवन आप फिफ्टी परसेंट भी कवर करो तब भी आप बहुत बड़े बनने वाले हो, बहुत सक्सेसफुल होने वाले हो। बस अपना हंड्रेड परसेंट दो, अपना हंड्रेड परसेंट दे के आप फिफ्टी परसेंट भी कंप्लीट कर पा रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट नहीं रहेगा, ये बहुत आगे भी बढ़ेगा। तो अभी जितना कर पा रहे हो उसको एक बार बनाओ कि अभी मैं इतना कर पा रहा हूँ, डेली करोगे तो धीरे धीरे बढ़ता चला जाएगा ये आपका ग्राफ। तो कीप इट अप, इस तरह से बढ़ाते रहो। सत्तर परसेंट बहुत बड़ा नंबर है, मैं टास्क आपको ज़्यादा ही देता हूँ ताकि आप पूरी मेहनत करके आप इसको कंप्लीट करने की कोशिश कर सको। नहीं होता है कोई दिक्कत नहीं, बस आपको, आपको अपना हंड्रेड परसेंट जरूर देना है। क्वेश्चन है कि शॉर्ट नोट्स कंप्लीट नहीं हो पा रहे हैं, आप प्रोवाइड टाइम आपके पास इतना है, अभी जो एग्ज़ाम आने वाला है, ये पहली बात तो लास्ट एग्ज़ाम मत समझो इसको। मैंने इतने एग्ज़ाम दिए हैं, अभी मैं भी अपने एग्ज़ाम को लास्ट नहीं समझ रहा हूँ जब तक मैं फाइनली सेटल नहीं हो जाता। अभी मैं जेई की पोस्ट पे आ चुका हूँ, अब मुझे एसडीओ का पेपर निकालना है, तो शॉर्ट नोट्स तो बनते रहते हैं। जितने क्वेश्चन मैं डेली देख रहा हूँ उसके हिसाब से कई क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो मुझे नहीं पता होते, उनको मैं अपने शॉर्ट नोट्स में ऐड करता हूँ। सबके हिसाब से शॉर्ट नोट्स अलग होते हैं। इस टाइम पे जो मैं क्वेश्चन ऐड करता हूँ वो शायद ऐसे होंगे जो आप कभी सोचोगे कि यार ये तो याद करने की ज़रूरत नहीं है। मैं अभी मैं इतने फैक्ट्स वाले भी क्वेश्चन याद करता हूँ, वो सारे मेरे जो शॉर्ट नोट्स हैं अभी वो लगभग फैक्ट्स वाले नोट्स से भरे हुए हैं कि जो एक्सेप्शनल क्वेश्चन होते हैं, पूछ लिए जाते हैं फैक्ट्स के अकॉर्डिंग, वो मैं उसके अंदर ऐड ऑन करता हूँ। तो मेरे शॉर्ट नोट्स आपके किसी काम के नहीं होंगे। आपके शॉर्ट नोट्स मेरे आ, ऐसे होंगे कि शायद मतलब आप ये समझो कि सभी के शॉर्ट नोट्स अपने हिसाब से ही होते हैं। दूसरा, मैं प्रोवाइड कराना भी चाहूँ, मुझे फ़ोटो लेनी पड़ेगी हर एक शॉर्ट नोट्स की, मैं प्रोवाइड नहीं करा पाऊँगा, मेरे पास अभी टाइम बिल्कुल नहीं है। मैं ये वीडियोस बना रहा हूँ आप लोगों के लिए ताकि आप लोगों की हेल्प हो सके, ठीक है। तो ताकि मैं ज़्यादा बच्चों तक पहुँच पाऊँ, इसलिए मैं वीडियोज़ बना रहा हूँ ये। और आपको शॉर्ट नोट्स तो खुद ही बनाने पड़ेंगे अपने, ठीक है। आप दूसरों से मांग भी नहीं सकते इस शॉर्ट नोट्स को, क्योंकि उनकी अपनी मेहनत है, अपने हिसाब से वो बना रहे हैं। आपको अपने ही शॉर्ट नोट्स बनाने पड़ेंगे और इतना टाइम है आप लोगों के पास कि आप डेली शॉर्ट नोट्स बनाने लगोगे, एक हफ्ते में इतने शॉर्ट नोट्स भी हो जाएंगे, उनको वापस से रिवाइज़ करो, वो भी कम बात नहीं होती, ठीक है। तो सीधा सीधा मैं बता रहा हूँ, शॉर्ट नोट्स खुद ही बनाने पड़ेंगे आपको। क्वेश्चन है S S C J E and D D D A J E दोनों अक्टूबर में है, किस पे फोकस करें? दोनों पे फोकस कर सकते हो। पहली बात तो जब तक कोई एग्ज़ाम नहीं निकल रहा है, हर एक एग्ज़ाम को अपॉर्चुनिटी समझो, हर एक एग्ज़ाम में सिलेक्शन होना चाहिए, क्योंकि ऐसा कुछ लिखा नहीं हुआ कि SSC JE में ही होगा, डी डी ए जे ई में ही होगा, या दोनों में होगा, या फिर किसी में भी नहीं होगा, ठीक है। आपको क्या है SSC JE क्या है इसका syllabus, reasoning, GK, technical. D D A J E का क्या है, I guess मैं गलत नहीं हूँ तो Aptitude, english, GK और शायद Reasoning भी होगा इसके अंदर, मुझे याद नहीं है, और टेक्निकल। टेक्निकल दोनों में कॉमन है, ये 80% है टेक्निकल दोनों में ही। तो पहली बात तो टेक्निकल के ऊपर ध्यान दो, जब आप टेक्निकल पे ध्यान दोगे सब चीज़ें कवर हो जाएंगी। GK Reasoning दोनों में ही है, Reasoning का मुझे कंफर्म नहीं है, GK दोनों में ही है, लगभग सारी चीज़ें तो कवर हो गई। english बची है, english पे थोड़ा सा अलग से मेहनत कर लो। आप जो डिस्ट्रैक्शन में घुस जाते हो उस वाले टाइम को english को दे दो, चीज़ें हो जाएंगी। Aptitude को दे दो थोड़ा सा टाइम, तो सब चीज़ें हो जाती हैं। ये बस हमारा मन का वहम होता है कि यार दो एग्ज़ाम, दो एग्ज़ाम कुछ नहीं है, डिस्ट्रैक्शन से हटो। जो टाइम किसी और चीज़ को दे रहे हो, डिस्ट्रैक्शन में दे रहे हो, वहाँ पे निकाल के Aptitude को लगाओ, english में टाइम दो, वो सब चीज़ें हो जाएंगी।